मेरी चैनल में आपका स्वागत है। यह परम पूज्य गुरुदेव के सकारात्मक आभा मंडलकाआशीर्वाद उनके कक्ष में जाकर अवश्य प्राप्त करें। आज मैं अपनी चैनल के माध्यम से यह जानकारी देना चाहता हूं कि परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य, जो SHANtikunj HARIDWar के संस्थापक हैं, उनके विषय में तीन जन्मों के बारे में बताना चाह रहा हूँ। गुरुदेव कहते थे, जैसा सोचोगे और वैसा ही करोगे तो वैसा ही बन जाओगे। गुरुदेव हमारे बीच में चौथे जन्म में थे। वह आंवलखेड़ा गांव में, जो आगरा से 24 किलोमीटर दूर है, वहां अवतरित हुए। जब वह 10 वर्ष के थे तो 1921 में पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने उन्हें गायत्री मंत्र की दीक्षा कान में दी थी और कहा था कि गायत्री कामधेनु है, ब्राह्मण की कामधेनु है। गुरुदेव गायत्री मंत्र जपते रहे और लगभग 5 वर्षों के बाद 1926 में बसंत पंचमी के दिन पूजा की कोठरी में उनको पीला सफ़ेद प्रकाश पुंज दिखाई देने लगा। और उस काले अंधेरे में वो प्रकाश और तीव्र हो गया। बाद में ये तीव्र सफ़ेद प्रकाश सफ़ेद रंग का हो गया और उसी दिन से अखंड ज्योति की स्थापना गुरुदेव ने की थी और 95 वर्षों से वो अब तक जल रही है। ज्योतिपुंज में एक आकृति उत्पन्न हुई और उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। गुरुदेव एकदम से डर गए। आकृति ने बोला कि डरो मत। ये आकृति देखिए उनको दिखाई पड़ रही थी। वहाँ वहाँ पूजा की कोठरी में ये आकृति दिखाई पड़ रही थी। ये कौन है? ये दादा गुरु सर्वेश्वरानंद जी महाराज 500 वर्षों से मार्गदर्शन कर रहे हैं। वैसे तो उन्होंने बताया कि आपके कई जन्म हुए हैं, पर 3 जन्म आपके मुख्य हैं। ये दादा गुरुदेव 1926 में इस प्रकार से अवतरित हुए। और छवि उनकी देखिए। उन्होंने कहा, 3 जन्मों से तुम समाज सुधारक रहे हो और अब भी यही काम करना है। इस चौथे जन्म में 24 महाचार महापुरुषचरण की विधि बताकर वो अंतर्ध्यान हो गए। पहला जन्म तुम्हारा संत कबीर का था, 120 वर्षों तक जीवित रहे और माँ लोई आपकी पत्नी थी।
तो गुरुदेव का पहला जन्म संत कबीर का था। 120 वर्ष की आयु थी और माँ लोई उनकी पत्नी थी। फिर 16 वर्षों के बाद समर्थ गुरु रामदास के रूप में उत्पन्न हुए। सैंतालीस वर्षों के बाद उत्पन्न हुए और माता बीवी भानी उनकी पत्नी थी। ये समर्थ गुरु रामदास जी का चित्र है। ये माता बीबी भानी पंद्रह सौ चौवन में पैदा हुई और पंद्रह सौ इक्यासी में शरीर त्याग दिया। और फिर 255 वर्षों के बाद वही रामकृष्ण परमहंस के रूप में उत्पन्न हुए और 50 वर्ष तक जीवित रहे। ये श्री रामकृष्ण परमहंस और ये माँ शारदा शिरोमणि मुखोपाध्याय उनकी पत्नी जो सड़सठ वर्षों तक जीवित रहीं, माँ शारदामणि मुखोपाध्याय। फिर 25 वर्षों के बाद तुम्हारा यह जन्म हुआ और माँ भगवती देवी वही माँ शारदा शिरोमणि है। भगवती देवी माँ वही शारदा शिरोमणि है। ये गुरुदेव का चित्र देखिए। गुरुदेव 20 सितंबर 1911 में पैदा हुए और दो छः उन्नीस सौ नब्बे में समाप्त हो गए। माता भगवती देवी 20 सितंबर 1926 में पैदा हुई और उन्नीस नौ उन्नीस सौ चौरानवे में समाप्त हो गई। इस समय मैं गुरुदेव के कक्ष में हूँ। एक उदाहरण हमारे परिवार में डॉक्टर राजेंद्र शर्मा जी का है। उनको मेरे बड़े भाई गुरुदेव को प्रणाम करने के लिए लाए हैं और फिर चले गए। गुरुदेव ने दोबारा उनको बुलाकर आशीर्वाद दिया। ये बात 19 मार्च उन्नीस सौ सतासी की है, इसी कक्ष में जहाँ मैं बैठा हूँ। ये देखिए, गुरुदेव उनको बुला के दोबारा आशीर्वाद दे रहे हैं, प्रोफेसर राजेंद्र कुमार शर्मा। ये बात 19 मार्च उन्नीस सौ सतासी की है और उस आशीर्वाद को पाके उनको आशीर्वाद पाने के बाद डॉक्टर राजेंद्र कुमार शर्मा जी को Queen Elizabeth two diamond jubilee medal प्राप्त हुआ। फिर उनको fellow of the Royal Society of Arts 2014 में सम्मानित किया गया। उसके बाद उनको सास्केचेवन सेंटिनल मेडल दिया गया। इस समय वो कनाडा में है, बायोलॉजी बायोकेमिस्ट्री के प्रोफेसर हैं। और आगे चल के देखिए, वो सास्केचुअन ऑर्डर ऑफ मेरिट से उनको सम्मानित किया गया। और अब वहाँ सास्केटून कनाडा में चार स्ट्रीट्स हैं उनके नाम पर हैं एस्पेन रिज में, और उनका नाम हर जगह लिखा हुआ है। कितने बड़े गर्व की बात है। ये देखिए उनका चित्र, यहाँ पर वो हाथरस में पैदा हुए थे और बहुत उच्च श्रेणी का काम कर रहे हैं।
अब मैं गुरुदेव के कमरे में हूँ, वहाँ पर कक्ष में देखिए। सबसे पहले जब आप अंदर जाएं तो यहाँ पर पहले गुरुदेव को प्रणाम करें, फिर इसके बाद माता भगवती देवी जी को, को प्रणाम करें, ये उनका तखत है। और फिर सीधा जाए, वहाँ पर गुरुदेव माता जी का चित्र रखा हुआ है और वहाँ पवित्र जल है। बाईं तरफ गुरुदेव के नीचे बाईं तरफ कलश में जल है और उधर सीधी तरफ माता जी के चरणों के नीचे पवित्र जल है, उसको प्रणाम करें अवश्य। ये गायत्री मंत्र उनके कक्ष में लिखा हुआ है। तो वहाँ गुरुदेव का जो आभा मंडल है वो पूरे कक्ष में विराजमान है, कोई ज्योति रूप में नहीं है। इसलिए वहाँ जाकर उनका आशीर्वाद जिस जिसको मिला, जैसे मेरे जो संबंधी हैं उनको आशीर्वाद मिला तो उतने इतना अधिक उच्च श्रेणी का सम्मान उनको प्राप्त हुआ। यहाँ पर गुरुदेव का गुरुदेव की कुर्सी है, यहाँ साहित्य रखा है। फिर छोटा कमरा उसके अंदर है, वहाँ ज़रूर जाएं क्योंकि वहाँ गुरुदेव का आभा मंडल और भी अधिक तीव्र है। ये गायत्री माँ जिसकी जिनकी वो आराधना किया करते थे, और सामने दादा गुरुदेव का चित्र है, वो गुरुदेव के कक्ष में रखा हुआ है, वहाँ उसको प्रणाम करें। ये श्री विवेकानंद जी का चित्र है। ये यहाँ पर ये कुर्सी है जहाँ गुरुदेव बैठा करते थे। ये गुरुदेव का साहित्य रखा हुआ है इधर। ये गुरुदेव का, फिर दोबारा हम उसी कमरे में आ गए और फिर गुरुदेव माता जी के दोनों के तखत वहाँ हैं। उसके बाद फिर आप बाहर निकलिए। तो यहाँ पर गुरुदेव का आशीर्वाद जिस जिसको मिल, मिला, मैंने देखा हमारे परिवार में हम, सभी को हम हमको आशीर्वाद उनका मिल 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 चुका है। और जिस जिसने उनका आशीर्वाद पाया वो आगे बहुत प्रगति की। इसलिए मेरी आप लोगों से प्रार्थना है कि वहाँ जब भी जाए SHANTIKUNJ तो गुरुदेव के कक्ष में अवश्य जाकर प्रणाम करें। ये दादा गुरु श्री सर्वेश्वरानंद जी महाराज का चित्र वहाँ पर लगा हुआ है। आपको ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको आगे फॉरवर्ड करिए इसको, और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।